हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आप सभी का Study With Abhishek में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं INDIAN NAVY INCET civilian भर्ती एक 2024 बैच के बारे में। बेसिकली इसके लिए जो INDIAN NAVY एग्जाम कंडक्ट कराने वाली थी उसकी डेट्स थी 10 से 14 सितंबर 2024। लेकिन आप लोगों को ये बात तो अच्छे से मालूम है कि इस डेट में कोई भी एग्जाम INDIAN NAVY ने कंडक्ट नहीं कराया और एग्जाम जो थी वो आपकी कैंसिल हो गई। अब ये एग्जाम कैंसिल हो गई, उसके बाद लगातार आप लोग वेट कर रहे हो कि न्यू एग्जामिनेशन डेट्स कब आएंगी, क्या होगी एग्जामिनेशन डेट्स और कब तक आपको आपके ADMIT CARD देखने को मिलने वाले हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में अगर आप जानना चाहते हो, आपके मन में डाउट्स हैं, तो इस वीडियो को एंड तक देख लेना, क्योंकि अगर आप पूरी तरीके से वीडियो को देख लोगे तो आपके मन में जो भी डाउट्स होंगे वो सब कुछ क्लियर हो जाने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल कर लेना, सो that आपको सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। और उसके साथ आप लोग हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर आपको सारी अपडेट्स मिल जाती हैं, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी सबसे पहले। उसी के साथ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। बात करते हैं इसके बारे में। तो INDIAN NAVY CIVILIAN के लिए 700 प्लस वैकेंसीज जो हैं वो रिलीज की गई थी, बैच थी एक 2024 की। अब इसके लिए एग्जामिनेशन के लिए सारी चीजें कंप्लीट करा दी गई और एग्जामिनेशन डेट भी आ गई, लेकिन लास्ट मोमेंट पे INDIAN NAVY और सीडैक ने, बेसिकली सीडैक ही इसके एग्जाम्स को भी कंडक्ट कराती है, तो सीडैक ने कैंसिल कर दिया एग्जामिनेशन को। और उसके बाद क्या हुआ कि आपके लिए लगातार गलत खबरें, बुरी खबरें ही आने लग गई। अब ये क्या है, इंडियन एयर फोर्स के एग्जामिनेशन को भी सीडैक ही कंडक्ट कराती है और उस एग्जाम को भी एक्सटेंड कर दिया गया उसकी डेट्स को, और 16 नवंबर ऑनवर्ड से, यानी कि 16/11/2024 से इंडियन एयर फोर्स जो है वो इसके एग्जाम्स को कंडक्ट कराने वाली है। उसी के साथ इंडियन कोस्ट गार्ड का जो एग्जाम था वो भी सितंबर के एंड तक इंडियन कोस्ट गार्ड कंडक्ट कराने वाली थी और उस एग्जामिनेशन की भी डेट्स एक्सटेंड हो गई हैं, जो कि सीडैक ही कंडक्ट कराती है। ध्यान से सुनना मेरी बात को। और last but not the least, Indian Navy INCET यानी INDIAN NAVY CIVILIAN entrance test एक 2023 बैच जो थी, जिसके लिए 2 से 5 फरवरी या 3 से 5 फरवरी के बीच में एग्जाम कंडक्ट कराया गया था 2024 में, और उसके लिए रिजल्ट भी अगस्त में रिलीज कर दिया गया था। उस एग्जाम को भी कैंसिल कर दिया गया है क्योंकि कुछ सेंटर्स पे कोई गड़बड़ी हुई थी और इस वजह से उस एग्जामिनेशन को क-, जो कैंसिल करके और वापस से इन्होंने बोल दिया है कि वापस से जिन सेंटर्स के एग्जाम कैंसिल हुए हैं उनके एग्जाम्स को लेंगे और उसके बाद फाइनल रिजल्ट रिलीज की जाएगी। तो ये सारी चीजें हो गई हैं, इस वजह से आपकी जो ये एग्जामिनेशन है वो कैंसिल हो गई है। और सबसे ज्यादा INCET एक 2023 बैच के रिजल्ट को उनको कैंसिल करना था, इसी वजह से आपके इस एग्जाम को कैंसिल करा गया है। तो आप लोगों को ये मैं बता दूं कि जब तक INCET एक 2023 बैच के रिमेनिंग एग्जाम्स को क्लियर नहीं किया जाएगा तब तक एक 2024 बैच का एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। यानी कि ये आप समझ सकते हो कि इस बार जो एग्जामिनेशन होगी ना आपकी, वो ऑलमोस्ट दो से तीन महीने के बाद ही होगी, क्योंकि इससे पहले कहीं पे भी मुझे देखने को ऐसी चीजें नहीं मिल रही हैं। सॉरी टू से दैट, लेकिन मुझे कुछ भी ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है जिससे मैं ये बोल दूं कि आपकी एग्जामिनेशन तुरंत ही कंडक्ट करा लेगी INDIAN NAVY. तो अगर आपको ऐसा लग रहा है या कोई आपको ऐसा बोल रहा है कि आपकी जो एग्जामिनेशन है INCET वाली वो तुरंत कंडक्ट हो जाएगी, तो वो मुझे नहीं पता किस तरीके से हो सकती है, क्योंकि आपको सारा कुछ मैंने आपके सामने एक्सप्लेन कर दिया कि कैसे ये कंप्लीट घटना घटी है, किस तरीके से कंप्लीट चीजें रही हैं और जो भी इस तरीके से अटैच्ड हैं एक दूसरे से, क्योंकि अगर एक वैकेंसी क्लियर नहीं होगी जो कि पहले बैच की है तो उसके बाद वाले बैच की वैकेंसी को कैसे क्लियर किया जा सकता है, है ना। तो इसीलिए पहले उस एग्जाम को कंडक्ट कराएंगे, रिजल्ट आए ना आए उसके बाद इस एग्जामिनेशन को भी कंडक्ट करा लेगी INDIAN NAVY. आपको दो महीने तो कम से कम वेट करना ही होगा। तो आराम से पढ़ाई करो, पढ़ाई पे फोकस करो। अगर आपको इस जॉब को पाना है तो मेहनत करो, क्योंकि जितना ज्यादा आप मेहनत करोगे, जैसे जैसे आप अपने आप को उसमें इन्वॉल्व करोगे, उस तरीके से आप इवॉल्व कर पाओगे, और इवॉल्व करोगे तभी आप अपने आप को बेटर कर पाओगे और लोगों से बेहतर कर पाओगे एग्जामिनेशन में। तो इसीलिए ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट लगाओ, मॉक टेस्ट को एनालाइज करो, उसके बाद अपनी वीकनेस को, अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स को देखो और उसके अकॉर्डिंग और अच्छे से तैयारी करो, और जो वीक पॉइंट्स हैं उन्हें भी स्ट्रॉन्ग बना लो, क्योंकि अभी आपके पास पूरी अपॉर्चुनिटी है, पूरा टाइम है, आप अपना टाइम दे सकते हो। होपफुली आप लोग सब कुछ समझ गए होंगे, और जिनके एग्जाम्स कैंसिल हो गए हैं वो भी आप समझ लो, INCET एक 2023 वाले बच्चे हैं अगर आप, तो आप लोगों के पास भी अपॉर्चुनिटी है, फिर से तैयारी करो, मेहनत करो और इस बार सेलेक्ट हो जाओ। लास्ट टाइम अगर आपको मेरिट में आपका नाम देखने को नहीं मिला था, हो सकता है कि इस बार आपको मिल जाए, हो सकता है आपके लिए ही एग्जाम कैंसिल हुआ हो, ये सारी चीजें भी हो सकती हैं। तो होपफुली आप लोग सब कुछ समझ गए होंगे। आपके मन में कोई भी डाउट हो, आपके दिल में कोई डाउट हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए उसे भी आप कमेंट करके बता सकते हो, और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये भी आप कमेंट करके बता सकते हो, आपकी क्या राय है वो भी आप मुझे बता सकते हो। और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और उसी के साथ टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलता हूं एक और वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए और सबसे इंपॉर्टेंट है खुश रहिए, क्योंकि जब आप खुश रहेंगे तभी आप कुछ भी अच्छे से कर पाएंगे, कुछ भी जीवन में अचीव कर पाएंगे। इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much everyone, जय हिंद।